एक हिंदी गाना है, चांद सी महबूबा हो मेरी, कब ऐसा मैंने सोचा था, हाँ तुम बिल्कुल वैसी हो जैसा मैंने सोचा था। और फिर भोजपुरी में गायक मधुकर आनंद ये गाते हैं कि जैसन सोचले रहनी वैसन धनिया मोर बाड़ी, सांवर ना गोड़ बाड़ी हो। अब दोनों गानों को सोचिए, दोनों का एक ही तो मतलब है। दोनों गानों में हीरो अपनी हीरोइन को कहता है कि उसे जैसी प्रेमिका या पत्नी चाहिए थी, तुम बिल्कुल वैसी हो। यानी यह भोजपुरी गाना ऐसा है जो सीधे हिंदी के सदाबहार गानों को टक्कर देता है। लेकिन यह भारी विडंबना है कि लोग भोजपुरी संगीत का मतलब ही फूहड़ लिरिक्स समझते हैं। जैसे ही हम भोजपुरी के गानों की बात करते हैं तो सबसे पहला चीज़ हमारे मन में यही आता है कि भोजपुरी गाना है तो यह अश्लील होगा। भोजपुरी गानों को लेकर यह धारणा बन चुकी है कि भोजपुरी गाने का मतलब ही डबल मीनिंग गाना होता है, पर क्या यह सच्चाई है? सोचिएगा तो जवाब मिलेगा बिल्कुल नहीं। हमारी भोजपुरी के कई ऐसे गाने बने हैं जो बॉलीवुड या दूसरी इंडस्ट्री से भी आगे हैं। भोजपुरी में ऐसे ढेरों सुपरहिट गीत हैं जिनके मतलब समझने पर आपको बॉलीवुड का कोई सदाबहार गाना याद आ जाएगा। उन हिंदी गानों के भी लिरिक्स राइटर, गायक, हीरो हीरोइन से वही बात कहलवाना चाहता है जो भोजपुरी के गानों में होता है। भोजपुरी के ये गाने आज भी लोगों द्वारा सुने जाते हैं। जब कोई प्रेम में पड़ता है तो उसको ये सारे गाने याद जरूर आते होंगे, लेकिन भोजपुरी भाषी क्षेत्र के लोग ही अपनी भावना को हिंदी गानों से व्यक्त कर देंगे, लेकिन बिल्कुल वही बात कहता हुआ भोजपुरी गीत उन्हें जरूरी नहीं लगता है। ऐसा नहीं है कि वो भोजपुरी गीत उनको पसंद नहीं आता है, खूब पसंद आता है, लोगों के दिलो दिमाग पर छाया हुआ होता है, लेकिन लोग भोजपुरी गानों को लो स्टैंडर्ड समझते हैं। उनको लगता है कि भोजपुरी गाने से किसी प्रेमिका को प्यार जताएंगे तो वो उन्हें गंवार समझ लेगी, और ऐसा होता भी है, जिसे बदलने की ज़रूरत है और भोजपुरी के अच्छे गानों के प्रति अधिक सकारात्मक होने की ज़रूरत है। आज हम ऐसे भोजपुरी गानों की बात करेंगे जो हिंदी के सदाबहार गीतों से बिल्कुल कम नहीं है। पर उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। अजय देवगन की फिल्म दिलवाले का एक गाना है जिसे लिखा है बॉलीवुड के प्रसिद्ध लिरिक्स राइटर समीर अंजान ने और गाया है नाइन्टीज के किंग सिंगर कुमार सानू ने। गाने की लाइन है, कितना हसीन चेहरा, कितनी प्यारी आंखें, कितनी प्यारी आंखें हैं, आंखों से झलकता प्यार, कुदरत ने बनाया होगा फुर्सत से तुझे मेरे यार। दूसरी तरफ पवन सिंह गाते हैं कि ओठवा तोहार जैसे भोर के किरनिया, अखिया में प्यार के समाइल बा दुनिया, बिंदिया बुझाला ऐसे जैसे चांद सजौले बाड़े, भगवान बड़ी फुर्सत से तोहरा के बनौले बाड़े। एक तरफ गाना है कुदरत ने बनाया होगा फुर्सत से तुझे मेरे यार, तो दूसरी तरफ भगवान बड़ी फुर्सत से तोहरा के बनौले बाड़े। दोनों लाइन एकदम सेम है, कोई अंतर नहीं है, दोनों का एक ही मतलब निकलता है। दोनों लाइन में एक सी भावनाएं व्यक्त हो रही हैं, दोनों में प्रेमी अपने प्रेमिका के रूप की तारीफ कर रहा है। लेकिन अगर बात आती है तवज्जो देने की, तो लोग सबसे पहले इस हिंदी गानों को चुनेंगे। अपने प्रेमिका की तारीफ में अगर कोई गैर भोजपुरी भाषी व्यक्ति हिंदी वाले गाना गाता है तो समझ भी आता है, लेकिन जो लोग भोजपुरी बोलते हैं वह भी भोजपुरी गाने के बजाय हिंदी गाने को ही महत्व देंगे, क्योंकि लोगों को लगता है कि अगर हम भोजपुरी गाने गाएंगे तो हमारा लेवल कम हो जाएगा। भोजपुरी गाने को पढ़े लिखे लोगों का गाना नहीं माना जाता है। एक और गाने का उदाहरण देख लीजिए, बॉलीवुड का एक फेमस गाना है चांद तारे फूल शबनम तुमसे अच्छा कौन है, तो वहीं पवन सिंह का भोजपुरी गाना है रूप तोहार देखला के बाद चांद ना सुंदर लागेला। अब आप इन दोनों गानों का लिरिक्स देख लीजिए।
दोनों का मतलब यही तो बताया जा रहा है कि सामने वाली लड़की जिससे गायक प्रेम करता है उसका चेहरा चांद तारों से भी खूबसूरत है। तो अगर कोई भोजपुरी भाषी लड़का अपनी प्रेमिका के रूप की तारीफ में चांद तारे फूल शबनम तुमसे अच्छा कौन है के बजाय रूप तोहार देखला के बाद चांद ना सुनर लागेला गा देता है तो क्या फर्क पड़ जाएगा। लेकिन असलियत में फर्क पड़ता है और बहुत फर्क पड़ता है। अगर बिहार के भोजपुरी भाषी क्षेत्र के ही कोई पढ़ी लिखी लड़की के सामने उसका प्रेमी यह गाना गा दे तो वो असहज हो जाएगी। उसे इस गाने में लड़के की फीलिंग्स और प्यार नहीं दिखेगा, क्योंकि यह मान लिया गया है कि भोजपुरी गाना तो बस अश्लील ही दिख सक, दिखा सकता है, भोजपुरी में अच्छाई हो ही नहीं सकती। भोजपुरी गानों में प्यार कोई कैसे जताया जा सकता है। एक तरफ बॉलीवुड जादी ते, जादू तेरी नज़र खुशबू तेरा बदन गाता है, तो भोजपुरी में गाना आता है कि अखियाँ में कौन जादू छुपा के तू रख ले बाड़ू। बॉलीवुड में जब दिल टूटता है तो गाते हैं नसीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं, तो भोजपुरी में गाया जाता है प्यार नहीं खेली कल हाथ के लकीर में नहीं खुद तकदीर में ये जान। यानी भोजपुरी में हर सिचुएशन हर मूड के बेहद अच्छे गाने हैं। यहाँ तो मैंने बस उन्हीं गानों का नाम लिया जो हिंदी के कुछ गानों से मिलते जुलते हैं। हालांकि ये गाने हिंदी से बिल्कुल कॉपी नहीं है, इन गानों की अपनी अलग खासियत है। अगर आप भोजपुरी को समझते हैं तो ये गाने हिंदी गानों से भी ज़्यादा आपको महसूस होंगे, क्योंकि भोजपुरी के गाने के लिरिक्स थोड़ी भी बनावटीपन से दूर होते हैं। लेकिन भोजपुरी के दर्शक ही इस इंडस्ट्री का ऐसा इमेज बना चुके हैं कि बाहर वाले भी ये समझते हैं कि यहाँ तो बस अश्लील गाने ही बनते हैं। बाहर वाले इन अश्लील गानों को बजाकर खूब मज़े लेंगे, पार्टियों में खूब डांस करेंगे, फिर सोशल मीडिया में आकर भोजपुरी के बारे में बुरा भला कहेंगे और इसके जिम्मेदार हम खुद हैं। अगर हम अपने अच्छे गानों का प्रमोशन करते हैं तो ऐसा नहीं होता, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम अच्छे गानों को नहीं सुनते हैं। ये सारे गाने जिनका मैंने नाम लिया सबके सब हिट है, इन पर सैकड़ों मिलियन व्यूज है, लेकिन हम अपने अच्छे गानों की अच्छी ब्रांडिंग नहीं कर पाते, इन अच्छे गानों को लोगों के बीच नहीं सुनाना चाहते, हम खुद ही पीछे हट जाते हैं। तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप अपने दूसरे राज्यों के दोस्तों के साथ भोजपुरी भोजपुरी के अश्लील गानों को नहीं बल्कि इन अच्छे गानों की बात करें। जहां कभी किसी महफिल में गाने की बात आए तो पंजाबी, मराठी और हिंदी गाने के बजाय भोजपुरी के अच्छे गाने सुनाएं, और ऐसा करके ही तो बाहर वालों को पता चलेगा कि हमारे भोजपुरी में भी कितने अच्छे गाने बनते हैं। बाकी आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप, भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।